नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है HP Aspirants Zone। तो दोस्तों ये वीडियो सीरीज़ आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि इस वीडियो सीरीज़ में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ 1000 most important computer MCQs। और दोस्तों अगर आप JOIT post code 939 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो सीरीज़ आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है। और दोस्तों आपने देख ही लिया होगा जो एग्ज़ाम लेवल अब आ रहा है, आपको और मेहनत करने की दोस्तों ज़रूरत है, क्योंकि एग्ज़ाम का लेवल बढ़ते हुए नज़र आ रहा है और कंपटीशन दोस्तों बहुत ज़्यादा है। आप एक सिंगल सोर्स पर डिपेंड नहीं रह सकते। अब मैं ये, आप ये नहीं कह सकते कि एक अरिहंत पब्लिकेशन की किताब को पढ़कर आप ये वाले एग्ज़ाम अब क्रैक करने वाले हो। नहीं दोस्तों, आपको अब और मेहनत करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों जितने क्वेश्चन आप कलेक्ट कर सकते हैं, जितनी इन्फॉर्मेशन आप कलेक्ट कर सकते हैं वो करिए। और दोस्तों हमारी भी कोशिश रहेगी इस वीडियो सीरीज़ के जरिए कि कोशिश की गई है कि जितने भी, मैं कह सकता हूँ कि ये वीडियो सीरीज़ पर्टिकुलरली टारगेट करी है JOIT post code 939 को। तो दोस्तों कोशिश की जाएगी जो भी सिलेबस आपका JOIT post code 939 से रिलेटेड है उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन, ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश की जाएगी और हर लेवल के क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये होगा PART 1, और इस PART 1 में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ 50 MCQs। वैसे ऐसे ही 20 से 25, आ, वीडियोज़ आने वाली है जिसमें हर वीडियो में 50 क्वेश्चन यहाँ पे आपको, आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे। तो दोस्तों टॉपिक्स अगर की अगर मैं बात करूँ, वैसे तो JOIT का सिलेबस यहाँ पे पूरा है, फिर भी यहाँ पे मैं टॉपिक्स आपको बता दूँ जो जिससे रिलेटेड यहाँ पे MCQs, आ, डिस्कस करने वाले हैं। Computer architecture, memory, networking, internet, HTML। दोस्तों आपने देखा होगा कि HTML से यहाँ पे काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे, नेटवर्किंग से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे, सी लैंग्वेज से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे, सी प्लस प्लस लैंग्वेज से भी कुछ क्वेश्चन देखने को मिले थे दोस्तों। Virus, M S Office, M S Office में सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे जो टॉपिक बनता है वो MS WORD और MS EXCEL पर्टिकुलरली दोस्तों काफ़ी क्वेश्चन MS EXCEL से देखने को मिले हैं। विजुअल बेसिक से भी क्वेश्चन देखने को मिले हैं। Inventions, history of computers, D B M S, M S Access की अगर मैं बात करूँ, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर और, और भी जो टॉपिक्स यहाँ पे मेंशन नहीं है, सारे क्वेश्चन जो भी, आ, सिलेबस से रिलेटेड है वो यहाँ पे डिस्कस किए जाएंगे। लेकिन पर्टिकुलरली मैंने यहाँ पे ये चीज़ मेंशन की है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन देखने को दोस्तों ज़्यादा मिल रहे हैं। तो दोस्तों बिना समय गवाए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ। Analytical engine, the first fully automatic calculating machine was developed by. Analytical engine का दोस्तों आपने बताना है पहली फुली ऑटोमेटिक कैलकुलेटिंग मशीन थी किसके द्वारा डेवलप की गई थी। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शंस हैं, option A Charles Babbage, option B Blaise Pascal, option C Leibniz या फिर option D John von Neumann.
तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा एनालिटिकल इंजन डेवलप किया गया था चार्ल्स बैबेज के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए चार्ल्स बैबेज। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number second, which was the first mechanical calculating device. दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहला मैकेनिकल कैलकुलेटिंग डिवाइस का आपको नाम बताना है। ऑप्शंस दोस्तों यहाँ पे है यूनिवैक, अबैकस, पास्कलाइन या फिर ऑप्शन डी लेबनीज कैलकुलेटर। तो दोस्तों ध्यान रखें पहला मैकेनिकल कैलकुलेटिंग डिवाइस था अबैकस, ऑप्शन बी। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number three, abacus can perform. आपको बताना है कि अबैकस से किस प्रकार की कैलकुलेशन यहाँ पे कैलकुलेशन की बात की जा रही है दोस्तों यहाँ पे। Option A addition, option B subtraction, option C multiplication या फिर option D both A and B. तो ध्यान रखें दोस्तों अबैकस परफॉर्म करता था addition and subtraction, option D. दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number four, Pascaline is a, आपको बताना है कि यहाँ पे पास्कलाइन क्या है। ऑप्शन ए, यहाँ पे ऑप्शंस की तरफ दोस्तों बढ़ते हैं। Option A abacus, option B adding machine, option C difference machine, option D multiplication machine. तो दोस्तों ध्यान रखें पास्कलाइन को एडिंग मशीन भी कहा जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option B adding machine. Next question की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। Analytical engine invented during the first generation of computer used which memory unit. दोस्तों आपने एनालिटिकल इंजन में मेमोरी यूनिट का यहाँ पे नाम बताना है। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शंस हैं, option A RAM, option B floppies, option C counter wheels, option D cards. तो ध्यान रखें दोस्तों एनालिटिकल इंजन जो जिसमें एनालिटिकल इंजन में जो मेमोरी यूनिट थी वो थी काउंटर व्हील्स, ऑप्शन सी। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number six, the first electromechanical machine tabulating machine जिसे कहा जाता है दोस्तों किसके द्वारा इन्वेंट की गई थी? तो ध्यान रखें पहला इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोमैकेनिकल मशीन थी टैबुलेटिंग मशीन। और दोस्तों आपके पास ऑप्शंस है, option A John Napier, option B Pascal, option C Howard Aiken या फिर ऑप्शन डी हरमन हॉलेरिथ। तो ध्यान रखें दोस्तों टैबुलेटिंग मशीन इन्वेंट की गई थी हरमन हॉलेरिथ के द्वारा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवंथ है, who designed the first electronic computer ENIAC. तो ध्यान रखें दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक computer या first general purpose electronic computer, तो ध्यान रखें उसका उत्तर होगा इनियैक। तो दोस्तों यहाँ पे प्रश्न पूछा गया who design the first electronic computer ENIAC. तो दोस्तों आपके पास ऑप्शंस है, option A von Neumann, option B Joseph M Jacquard and John Mauchly, option C Presper Eckert या जॉन डब्ल्यू मॉली या फिर option D none of these. तो ध्यान रखें दोस्तों फर्स्ट computer डिजाइन किया गया था ऑप्शन सी प्रेस्पर एकर्ट द्वारा और जॉन डब्ल्यू मॉली द्वारा।
चलो चलो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eight, which of the following was the first general purpose electronic computer. दोस्तों मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया था पहला general purpose electronic computer ENIAC है। और दोस्तों यहाँ पे पर्टिकुलरली बात की जा रही है कमर्शियल, ध्यान रखें first commercial general purpose electronic computer दोस्तों अगर आपसे पूछा जाता है तो ध्यान रखें यहाँ पे जैसे ऑप्शंस दिए गए हैं, option A EDVAC, option B EDSAC, option C UNIVAC या फिर ऑप्शन डी एडवैक। तो ध्यान रखिए यूनिवैक पहला commercially used general purpose electronic computer था। तो दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए पहला जनरल पर्पस इलेक्ट्रॉनिक computer तो वो है इनियैक, और पहला commercially used general purpose electronic computer दोस्तों कौन सा है? यूनिवैक। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यूनिवैक। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number nine, first generation computer UNIVAC and ENIAC was based on. First generation computer दोस्तों ध्यान रखें पहले जनरेशन computer में आपका आपको यहाँ पे बता दिया गया इनियैक और यूनिवैक पहले जनरेशन computer में आते हैं और ये पूछा गया है कि ये किस पर बेस है। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है, option A transistor, option B semiconductors, option C vacuum tubes या फिर ऑप्शन डी आईसी। तो ध्यान रखें दोस्तों पहले जनरेशन computer में वैक्यूम ट्यूब्स यूज की गई थी। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option C vacuum tubes. Next question की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, which language was used by computers during the first generation. पहले जनरेशन में कौन सी लैंग्वेज का यूज किया जाता था computer के द्वारा? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है, option A machine language, option B assembly language, option C both A and B या फिर option D none of these. दोस्तों कॉमन क्वेश्चन है, फर्स्ट जनरेशन ऑफ computer में मशीन लैंग्वेज का यूज किया जाता है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए मशीन लैंग्वेज। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eleven, the period of second generation computer was started from. आपने सेकंड जनरेशन computer का टाइम पीरियड बताना है और दोस्तों आपके पास ऑप्शंस है, option A 1946 to 1958, option B 1940 to 1960, option C 1956 to 1963 या फिर ऑप्शन डी 1957 से 1964 तक। तो दोस्तों हर आपने देखा होगा आ, जो अलग अलग बुक्स है वो अलग अलग यहाँ पे टाइम पीरियड बताता है, लेकिन यहाँ पे मैंने पर्टिकुलरली एनसीईआरटी को मेंशन किया है। एनसीईआरटी के बुक में 1956 से 1963 लिखा है। तो दोस्तों आपने यहाँ पे अगर मैं पर्टिकुलरली बात करूँ, अगर आपने बिल्कुल एक्यूरेटली बताना है तो ध्यान रखें 1956 से 1963 तक सेकंड जनरेशन computer का ईरा माना जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी 1956 टू 1963।
चलिए बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 12, the second generation computers are, आपको यहाँ पे सेकंड जनरेशन ऑफ computer के नाम बताने हैं। यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन दिए गए I B M seven zero nine four series, I B M fourteen hundred series, C D C one six four या ऑल ऑफ द अबव। तो दोस्तों ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे क्वेश्चन देखने को भी मिलते हैं, जो भी आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखे हैं उसमें पूछा गया है कि कौन सा इसमें से सेकंड जनरेशन computer से बिलोंग करता है या थर्ड जनरेशन से या फोर्थ जनरेशन या फर्स्ट जनरेशन से, ऐसे क्वेश्चन दोस्तों पूछे जाते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखना है I B M seven zero nine four series, I B M fourteen hundred series और C D C one six four, ये तीनों सेकंड जनरेशन computer को बिलोंग करते हैं। तो दोस्तों आपका यहाँ पे जो ऑप्शन होगा वो होगा option D, all of the above. चलिए बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। इंटीग्रेटेड चिप्स या integrated circuits were started to be used from which generation of computer. आपने बताना है किस जनरेशन ऑफ computer में इंटीग्रेटेड सर्किट का या इंटीग्रेटेड चिप्स का यूज किया गया था। Option A first generation, option B second generation, option C third generation या फिर ऑप्शन डी फोर्थ जनरेशन। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी थर्ड जनरेशन। ध्यान रखें थर्ड जनरेशन में इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज किया गया था और पहली बार कब यूज किया गया था? 1961 में। ये क्वेश्चन भी दोस्तों पूछा गया है प्रीवियस ईयर के एग्जाम में। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 14, during the second generation the size of the computer was decreased by replacing vacuum tubes with. यहाँ पे दोस्तों पूछा गया है सेकंड जनरेशन में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ की थी। आपको बताया फर्स्ट जनरेशन में तो वैक्यूम ट्यूब्स का यूज़ किया गया था, अब सेकंड जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब्स को किसने रिप्लेस किया? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है आईसीज, आपने देखा थर्ड जनरेशन में यूज हुई है, सेमीकंडक्टर यहाँ पे ऑप्शन बी दिया गया है, ऑप्शन सी ट्रांजिस्टर यहाँ पे दिया गया है या फिर ऑप्शन डी यहाँ पे माइक्रो प्रोसेसर दिया गया है। तो दोस्तों ध्यान रखें सेकंड जनरेशन में जो यूज़ किया गया था जिन्होंने वैक्यूम ट्यूब्स को रिप्लेस किया तो वो है ऑप्शन सी ट्रांजिस्टर। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 15, fifth generation computers are based on the technique of. Fifth generation based, fifth generation के computer किस टेक्निक पर बेस्ड है? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है option A microprocessor, option B artificial intelligence, option C LSI, option D VLSI. तो दोस्तों आपने ध्यान रखना है ऑप्शन बी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर बेस्ड है फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर्स। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 16, which of the following developed an integrated circuit और चिप? आईसी की खोज किसने, किसके द्वारा की गई थी? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपके पास ऑप्शंस हैं option A Robert Noyce, option B C Charles Babbage, option C J S Kilby या फिर ऑप्शन डी सी वी रमन। तो दोस्तों ध्यान रखें इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option C J S Kilby.
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, question number 17, the first computer which provide storage is. पहला computer जिसने स्टोरेज प्रोवाइड किया दोस्तों, यहाँ पे कमर्शियली की बात की जा रही है। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शंस हैं, option A EDSAC, option B EDVAC, option C mark one या फिर ऑप्शन डी एस। तो ध्यान रखें दोस्तों, पहला कमर्शियल computer जिसने स्टोरेज प्रोवाइड किया था, तो दोस्तों उसका इस प्रश्न का सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए एडसेक। दोस्तों जो भी यहाँ पे टर्मिनोलॉजी आ रही है जैसे एडसेक, यूनिवैक, इनियक, इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनेगा, वो भी इसी सीरीज़ में इंक्लूड होने वाला है। तो दोस्तों इसमें अगर यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया जो इसकी फुल फॉर्म है, तो दोस्तों उस वीडियो में ये सारी चीज़ें आने वाली है। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। Question number 18, which of the following was the first computer developed in India. पहला computer जो इंडिया में डेवलप किया गया था दोस्तों, आपने बताना है, आपके पास ऑप्शन है I B M three seven zero, option B Param, option C Siddhartha या फिर ऑप्शन डी क्रेवन। तो दोस्तों पहला computer जो इंडिया के द्वारा डेवलप किया गया था वो है ऑप्शन सी सिद्धार्थ। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। Which of the following is used as a storage device during the first generation computer. First generation computer में आपको स्टोरेज डिवाइस दोस्तों यहाँ पे बताना है। आपके पास ऑप्शंस है, option A magnetic drum, option B hard disk, option C floppy या फिर option D both A and C, मतलब मैग्नेटिक ड्रम एंड फ्लॉपी। तो दोस्तों ध्यान रखें फर्स्ट जनरेशन computer में जो स्टोरेज डिवाइस यूज किया गया था वो है option A magnetic drum. Next question की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, question number 20, in which generation of computers operating system was developed. दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, operating system किस जनरेशन में यूज किया गया था computer के। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है first generation, option B second generation, option C third generation या फिर ऑप्शन डी फोर्थ जनरेशन। तो दोस्तों आपने ध्यान रखना है आपका जो operating system है वो थर्ड जनरेशन में यूज किया गया था। तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number 21, the fourth generation computers were based on the invention of. आपने बताना है कि फोर्थ जनरेशन computer किस पर बेस्ड है। तो दोस्तों option A microprocessor, option B artificial intelligence, option C semiconductors या फिर दोस्तों option D microprocessor and artificial intelligence. दोस्तों ध्यान रखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो फिफ्थ जनरेशन ऑफ computer के बाद यूज़ किया जा रहा है और बाद भी, और दोस्तों फिफ्थ जनरेशन में यूज़ किया जाए, जैसे मैंने पीछे जो इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आया था, आपका जो इंटीग्रेटेड सर्किट है वो थर्ड जनरेशन ऑफ computer से शुरू किया गया था। और दोस्तों यहाँ पे अगर मैं फोर्थ जनरेशन की बात करूँ तो उसमें यूज़ हो रहा है माइक्रो प्रोसेसर।
तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 22, the concept of internet was originated in, जो इंटरनेट का कंसेप्ट है वो किस साल दिया गया था या ओरिजिनेट हुआ था? दोस्तों देखते हैं, आपके पास ऑप्शन है 1970, ऑप्शन बी 1969, ऑप्शन सी 1971 या फिर दोस्तों ऑप्शन डी 1981। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंटरनेट आपका यूज़ किया गया था या ओरिजिनेट किया गया था यूएस मिलिट्री के द्वारा 1969 में, और जो दोस्तों जो एजेंसी थी वो थी आर्पानेट। तो दोस्तों अगर मैं इस प्रश्न की बात करूं, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी 1969। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 23 जो पिछले क्वेश्चन से ही रिलेटेड है। इन 1969 आर्पानेट, जो मैंने एजेंसी का नाम बताया था जिन्होंने इंटरनेट शुरू किया था, was developed by which country? दोस्तों यहाँ पे देश का नाम पूछा गया, यूएस मिलिट्री द्वारा यूज़ किया गया था। तो दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शंस दिए गए, option A France, option B England, option C USA या फिर ऑप्शन डी रशिया। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यूएसए। दोस्तों ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लिया जाता है। तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 24, each computer on a network is recognised by a unique. Network पर प्रत्येक computer को किसके द्वारा रिकॉग्नाइज किया जाता है? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है, option A IP address, option B HTTP, option C HTTPS या फिर ऑप्शन डी डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। तो ध्यान रखें, नेटवर्क पर प्रत्येक computer को रिकॉग्नाइज किया जाता है आईपी एड्रेस के द्वारा। तो ध्यान रखें आईपी एड्रेस का जो फुल फॉर्म है वो है इंटरनेट प्रोटोकॉल। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 25, a computer communicates with other computers on the internet through. तो दोस्तों आपके पास ऑप्शंस हैं, option A IP, option B TCP IP, option C HTTPS या फिर ऑप्शन डी वेब ब्राउजर। तो दोस्तों आपसे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि इंटरनेट पर एक computer अगर दूसरे से कम्युनिकेट करना चाहते हैं तो वो क्या यूज़ करेगा या कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ करेगा। तो ध्यान रखें दोस्तों, एक किसी भी नेटवर्क पर एक computer कम्युनिकेट करता है दूसरे नेटवर्क से तो उसको ज़रूरत होती है टीसीपी आईपी की। तो ध्यान रखें दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी टीसीपी आईपी। और दोस्तों यहाँ पे इसका फुल फॉर्म भी यहाँ पे बताया है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल या इंटरनेट प्रोटोकॉल। दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 26, a set of rules followed by each computer present on a network is called. ध्यान रखें, सेट ऑफ, जहां पे भी नेटवर्क में सेट ऑफ रूल्स की बात की जाती है दोस्तों, तो ध्यान रखिए वो प्रोटोकॉल्स होते हैं जिस पे जो नेटवर्क है वो काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शंस यहाँ पे दिखाए गए, option A web, option B HTTP, option C domain या फिर ऑप्शन डी प्रोटोकॉल्स।
तो ध्यान रखिए, सेट ऑफ रूल्स को नेटवर्क पर प्रोटोकॉल कहा जाता है जो computer फॉलो करता है, computer नेटवर्क फॉलो करता है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन डी प्रोटोकॉल। यहाँ पे बताया भी है, a protocol is a set of rules that define how computers will act when communicating with each other. किस रूल से वो एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं, वो सेट ऑफ रूल्स होते हैं और उन्हें प्रोटोकॉल कहा जाता है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। Question number 27, inventor of W W W. Common question है दोस्तों, डब्ल्यू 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 किसने इन्वेंट किया था? Option A Bill Gates, option B Lee and Fong, option C Tim Berners Lee या Tom Berners Lee, option D. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option C Tim Berners Lee. और ध्यान रखें डब्ल्यू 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 को वेब भी कॉमनली कहा जाता है और ये टिम बर्नर्स ली के द्वारा इन्वेंट किया गया था 1989 में। ध्यान रखें यहाँ पे ईयर भी पूछा जा सकता है दोस्तों। और दोस्तों जो प्लेस है वो है CERN, C E R N, in Geneva. चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 28, what is the full form of W three C? ध्यान रखें दोस्तों काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया। डब्ल्यू थ्री सी की फुल फॉर्म यहाँ पे पूछी गई दोस्तों। ऑप्शन है, option A world wide web communication, option B world wide web cyber, option C world wide web consortium या फिर option D world web wide consortium. तो ध्यान रखें दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option C world wide web consortium. चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 29, to access a web page an URL is required. What is the full form of URL? किसी भी वेब पेज को एक्सेस करने के लिए दोस्तों यूआरएल की जरूरत पड़ती है। तो आपसे यहाँ पे यूआरएल की फुल फॉर्म पूछी गई है। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है, option A uniform resource locator, option B universal resource locator, option C universal resource line या फिर दोस्तों option D uniform resource line. तो दोस्तों कॉमन क्वेश्चन है, इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option A uniform resource locator. और दोस्तों यूआरएल का आपको पता ही होगा कि इसे कॉमनली वेब एड्रेस भी कहा जाता है। और दोस्तों यहाँ पे बताया भी गया है, is a unique complete internet address use to identify web page on the world wide web. चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 13, an interconnected network exclusively used within organization such as banking, business firms, etc. that uses web technologies for sharing data or information internally is called.
दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है इंटरकनेक्टेड नेटवर्क जो एक्सक्लूसिवली यूज़ करते हैं ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि बैंकिंग, बिजनेस फर्म, ताकि वो अपने डाटा को सिक्योरली शेयर कर सके या इंटरनली शेयर कर सकें। तो दोस्तों इस नेटवर्क को कहा जाता है, जैसे आपके पास यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए, option A protocol, option B intranet, option C internet, या दोस्तों ऑप्शन डी हाइपर टेक्स्ट। तो दोस्तों, दोस्तों आपने याद रखना है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जो इंटरकनेक्टेड नेटवर्क होता है जो एक्सक्लूसिवली यूज़ किया जाता है इंफॉर्मेशन को शेयर करने के लिए, तो दोस्तों उसे कहा जाता है इंट्रानेट। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 31, a software program that is used to view web pages is called. एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम क्या कहलाता है जो वेब पेजेस को देखने के लिए यूज किया जाता है? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है, option A site, option B host, option C link, option D browser. तो ध्यान रखें दोस्तों वेब पेजेस को व्यू करने के लिए आपको ब्राउजर की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों आपके पास यहाँ पे सही ऑप्शन होगा option D browser. Next question की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, question number 32, every computer machine host on the internet network has. प्रत्येक computer मशीन होस्ट जो इंटरनेट नेटवर्क पे होती है उसके पास क्या होता है? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है similar IP address, option B unique 15 digit number, option C unique IP address, या फिर option D the same IP address. तो दोस्तों ध्यान रखें प्रत्येक computer का एक यूनिक आईपी एड्रेस होता है इंटरनेट पर। तो ध्यान, ध्यान रखें दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option C unique IP address. यहाँ पे लिखा भी है IP addresses of two computers on the internet can not be the same. Next question की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, question number 33, which of the following statement is not correct about IP address. आपने बताना है कि आईपी एड्रेस से रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे सही नहीं है। ऑप्शन ए की तरफ बात करते हैं दोस्तों, IP address is always unique for each computer. सही बात है दोस्तों, आईपी एड्रेस आपका यूनिक होता है प्रत्येक computer के लिए। एंड ऑप्शन बी की तरफ बढ़ते हैं, an IP address consist of 4 bytes, 4 byte का दोस्तों आईपी एड्रेस होता है। ध्यान रखना, अगर मैं बिट्स की बात करूँ तो 32 bits, each of which can be, can be a number from 0 to 255। ये भी सही है दोस्तों, ध्यान रखें दोस्तों, जो नंबरिंग होती है आईपी एड्रेस में वो 0 से 255 के बीच में होती है। अगर दोस्तों किसी भी आईपी एड्रेस में अगर ये जो नंबर यहाँ पे 0 टू फाइव फाइव नहीं है तो वो आईपी एड्रेस गलत है। थोड़ा बहुत दोस्तों आपने आईपी एड्रेस के बारे में पढ़ना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों बन सकते हैं।
और दोस्तों अगर मैं यहाँ पे ऑप्शन सी की बात करूँ, फॉर ब्राउजिंग और sending an email an IP address assigned to the computer is required. तो दोस्तों ये तीनों ऑप्शन आपके सही है। आईपी एड्रेस से रिलेटेड यहाँ पे मैंने तीन पॉइंट्स आपको बताए हैं दोस्तों। आईपी एड्रेस आप पढ़ सकते हैं, आप इंटरनेट में पढ़ सकते हैं, आप गूगल कर करके आईपी एड्रेस के बारे में पढ़ सकते हैं, या यूट्यूब पे और भी वीडियोस जिसमें आईपी एड्रेस को बड़ी अच्छी तरह समझाया, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं और जो भी इंफॉर्मेशन आपको आईपी एड्रेस से रिलेटेड मिले वो वहाँ पे दोस्तों वहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर मैं पर्टिकुलर इस क्वेश्चन की बात करूँ, मैंने तीन यहाँ पे पॉइंट्स बताए आईपी एड्रेस से रिलेटेड, और दोस्तों इस प्रश्न का यहाँ पे सही उत्तर होगा option D all are all are correct. तो सारे ऑप्शन यहाँ पे ए बी सी तीनों सही थे, तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही उत्तर होगा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number thirty four, which IP addresses are most used by web, email and gaming servers. दोस्तों कॉमनली यहाँ पे बात की जा रही है जो आईपी एड्रेस जो मोस्ट कॉमनली यूज़ किए जाते हैं वो कौन से, क्या वो डायनामिक है, ऑप्शन बी क्या वो स्टैटिक है, ऑप्शन सी क्या वो मैक है, या फिर option D both A and B. तो दोस्तों ध्यान रखें जनरली जो आईपी एड्रेस जो यूज़ किया जाता है वेब के लिए, ईमेल के लिए या गेमिंग सर्वर के लिए, वो हमेशा स्टैटिक आईपी एड्रेसेस होते हैं। तो दोस्तों इसका ऑप्शन है, इसका आंसर है ऑप्शन बी। यहाँ पे दोस्तों बताया भी है, Static IP address is the kind of IP address that never changes once it is assigned to a computer on an internet network. चलिए दोस्तों बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फिफ्थ की तरफ। Which IP addresses are mostly used by companies and business firms? तो दोस्तों ऑप्शंस की तरफ बढ़ते हैं, कौन से आईपी एड्रेस आपके कंपनीज के द्वारा यूज़ किए जाते हैं या बिजनेस फर्म के द्वारा यूज़ किए जाते हैं। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है स्टैटिक, ऑप्शन बी मैक, या फिर ऑप्शन सी डायनामिक, या option D both B and C. तो ध्यान रखें दोस्तों आईपी एड्रेस जो कंपनीज के द्वारा यूज़ किए जाते हैं या बिजनेस फर्म्स के द्वारा यूज़ किए जाते हैं वो होता है डायनामिक। और दोस्तों यहाँ पे बताया भी गया है dynamic IP address changes each time the device logs on the internet network. This kind of IP address is difficult to trace. चलिए बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की तरफ। Who is known as the father of Wikipedia? Wikipedia के फादर किसे कहा जाता है? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शंस है, option A John Smith, option B Albert Brown, option C Jimmy Wales, या फिर ऑप्शन डी स्टीफन हॉकिंस।
तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा फादर ऑफ विकिपीडिया कहा जाता है ऑप्शन सी जिमी वेल्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, question number 37, in H T T P S S means, H T T P S में एस का मतलब क्या है? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शंस हैं, option A secret, option B secure, option C socket या फिर ऑप्शन डी सॉफ्टवेयर। तो ध्यान रखें दोस्तों, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल में एस का जो यहाँ पे एच टी टी पी एस में बताया है, यहाँ पे एस का मतलब है option B secure, hyper text transfer protocol secure. Question number 38 की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, which standard network protocol is used to communicate between web browser and web server? Important question दोस्तों, वेब ब्राउजर और वेब सर्वर के बीच कम्युनिकेशन के लिए कौन सा प्रोटोकॉल यूज किया जाता है, कौन सा स्टैंडर्ड नेटवर्क प्रोटोकॉल है? तो दोस्तों आपके पास ऑप्शंस हैं, option A F T P file transfer protocol जिसे कहा जाता है, option B H T T P hypertext transfer protocol, option C I P या फिर ऑप्शन डी एन टी टी पी। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option B H T T P hypertext transfer protocol. चलिए दोस्तों बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ, question number 39, what is the full form of M I M E? दोस्तों प्रोटोकॉल का नाम है, आपने बताना है कि एम आई एम ई की यहाँ पे फुल फॉर्म क्या है। दोस्तों आपके पास ऑप्शंस है, option A multipurpose internet mail extension, option B multipurpose intra mail extensions, option C multiple internet mail extensions या फिर option D multi multiple purpose internet mail email. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option A multipurpose internet mail extensions. चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number 40, what is the full form of DNS in a computer network? आपने बताना है कि डीएनएस का फुल फॉर्म क्या है computer नेटवर्क में। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है, option A domain name system, option B decimal number system, option C domain numeric system या फिर option D dual name system. तो दोस्तों आपको पता ही होगा डीएनएस का computer नेटवर्क में फुल फॉर्म है domain name system, option A. चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number 41, what is the full form of NIC? Common question है दोस्तों। Option A network interconnection card, option B network internet card, option C network interface card या फिर option D network intra card. तो दोस्तों एनआईसी की फुल फॉर्म है option C network interface card. और दोस्तों यहाँ पे बताइए डिटेल एनआईसी के बारे में। NIC connects our computer to a local data network और internet, it is known as network adapter. तो ध्यान रखें दोस्तों नेटवर्क अडेप्टर को एनआईसी मतलब एनआईसी को नेटवर्क अडेप्टर भी कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, question number 42, the network that provides high speed connectivity और ट्रांसमिशन स्पीड इज। आपसे पूछा गया है कि जो ये आपको ऑप्शंस दिए हैं इसमें जो ट्रांसमिस जो ट्रांसमिशन स्पीड है वो किसकी ज़्यादा है। ऑप्शन ए मैन मतलब metropolitan area network, option B LAN local area network, option C WAN wide area network, या फिर ऑप्शन डी इंटरनेट वर्क। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option B local area network. यहाँ पे स्पीड भी दोस्तों बताइए, सबसे ज़्यादा लोकल एरिया नेटवर्क की स्पीड होती है, फिर उसके बाद मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क की स्पीड होती है, and then wide area network. Next question दोस्तों, question number 43, the method of communication in which transmission of data takes place in both direction but in one direction at a time. आपसे दोस्तों पूछा गया है एक कम्युनिकेशन, एक कम्युनिकेशन यहाँ पे पूछा गया है जिसमें जो ट्रांसमिशन ऑफ डाटा होता है वो दोनों साइड होता है लेकिन एक समय में एक ही डायरेक्शन से होता है। जैसे दोस्तों मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, पहले वॉकी टॉकी होता था, वो एग्जाम्पल है आ, वन डायरेक्शन का, मतलब जो कम्युनिकेशन होगा वो तो दोनों डायरेक्शन में होगा लेकिन कम्युनिकेट सिर्फ एक ही एक ही डायरेक्शन से होगा एक समय में। थोड़ा और एक्सप्लेन दोस्तों अगर आपको समझ नहीं आया मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे दोस्तों ऑप्शंस आपको दिए गए, simplex, option B four wire circuit, option C half duplex, या फिर ऑप्शन डी फुल डुप्लेक्स। तो दोस्तों मैं यहाँ पे यहाँ पे ऑप्शंस भी आपको बताता हूँ कि सिंप्लेक्स का मतलब क्या होता है। सिंप्लेक्स का मतलब होता है दोस्तों ओमनी डायरेक्शनल। सिंप्लेक्स जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे आपका कीबोर्ड, आपका जो यहाँ पे कम्युनिकेशन है वो सिर्फ एक डायरेक्शन में होता है, आप सिर्फ उससे इनपुट कर सकते हैं, तो वो होता है दोस्तों वन डायरेक्शन, मतलब omni uni directional, sorry uni directional आपका सिंप्लेक्स जो कम्युनिकेशन है, जो ट्रांसमिशन होता है वो एक ही डायरेक्शन में होता है, इसलिए उसको सिंप्लेक्स कहा जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे दिया गया, जैसे हाफ डुप्लेक्स की बात की जा रही है, हाफ डुप्लेक्स इस प्रश्न का उत्तर भी है। हाफ डुप्लेक्स का मतलब होता है कि कम्युनिकेशन दोनों साइड हो सकता है लेकिन एक समय में एक ही डायरेक्शन से कम्युनिकेशन होगा। जैसे आपका वॉकी टॉकी जो देखे होंगे आपने, जो ट्रैफिक पुलिस के हाथ में आपने देखा होगा वो वॉकी टॉकी, वो एग्जाम्पल है हाफ डुप्लेक्स का। और दोस्तों फुल डुप्लेक्स का एग्जाम्पल है आपका जो ये सेल फोन है वो फुल डुप्लेक्स का एग्जाम्पल है, क्योंकि यहाँ पे जो कम्युनिकेशन है वो दोनों साइड एक समय में दोनों साइड भी हो सकता है। मतलब अगर आप यहाँ से बात कर रहे हैं तो उस साइड से भी आप, आप उसकी आवाज़ जो आप फ़ोन के दूसरे साइड होगा उसकी आवाज़ भी आप सेम समय में सुन सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन सी हाफ डुप्लेक्स, मतलब कम्युनिकेशन तो दोनों साइड होगा लेकिन एक समय में एक डायरेक्शन से होगा।
तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number 44, the telephone network is a good example of, of. दोस्तों मैंने बताया कि टेलीफोन जो नेटवर्क होता है, चाहे मैं मोबाइल फ़ोन की बात करूं, चाहे आपके लैंडलाइन फ़ोन की बात करूं, वो एग्जाम्पल होता है फुल डुप्लेक्स का, क्योंकि कम्युनिकेशन दोनों साइड होता है और एक समय में आप दोनों साइड से कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे ऑप्शन दिए गए, option A half duplex, option B simplex, option C full duplex या फिर option D A and C. तो दोस्तों टेलीफोन नेटवर्क आपका एग्जाम्पल है फुल डुप्लेक्स का। बढ़ते हैं दोस्तों question number 45, keyboard and monitor is a good example of. मैंने बताया था दोस्तों एक ही डायरेक्शन में कम्युनिकेशन पॉसिबल है। कीबोर्ड में आपका सिर्फ इनपुट दे सकता है, मॉनिटर आपका जो स्क्रीन होती है उसमें सिर्फ आप आउटपुट देख सकते हैं। तो दोस्तों ये आपके यूनिडायरेक्शनल है। तो ये दोस्तों एग्जाम्पल जैसे मैंने पीछे भी बताया था सिंप्लेक्स का एग्जाम्पल है। यहाँ पर ऑप्शन दोस्तों जैसे दिए गए, option A simplex, option B half duplex, option C full duplex या फिर option D A and B. तो दोस्तों कीबोर्ड और मॉनिटर आपके सिंप्लेक्स के एग्जाम्पल है। और दोस्तों सिंप्लेक्स का मतलब होता है यूनिडायरेक्शनल कम्युनिकेशन। बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 46 की तरफ। A topology that consists of number of devices connected by point to point links to a central hub. तो ध्यान रखें दोस्तों, अगर आपको टोपोलॉजी के बारे में पता है, सेंट्रल हब आपका सिर्फ एक ही टोपोलॉजी में यूज होता है और वो है दोस्तों option C star. Star topology में हब यूज होता है दोस्तों। ध्यान रखें जहाँ पे भी सेंट्रल हब की बात की जाती है और टोपोलॉजी की बात आती है तो वो टोपोलॉजी है स्टार टोपोलॉजी। और दोस्तों अगर आपने टोपोलॉजी के बारे में नहीं पढ़ा है तो आप बहुत सारे सोर्सेज, चाहे आप बुक से भी पढ़ सकते हैं, इंटरनेट से पढ़ सकते हैं। और दोस्तों यहाँ बताया की पॉइंट में बताया in star topology devices are not directly connected to one another, एक दूसरे से कनेक्ट डायरेक्टली नहीं होते, वो सेंट्रल हब से कनेक्ट होते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number 47, in which topology a repeater is used. किस टोपोलॉजी में रिपीटर यूज किया जाता है? तो ध्यान रखें दोस्तों आपके पास यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं, option A star, option B bus, option C ring या फिर ऑप्शन डी मैश। तो ध्यान रखें दोस्तों रिपीटर आपका यूज़ किया जाता है रिंग टोपोलॉजी में। तो ध्यान रखें दोस्तों हब आपका कहाँ यूज़ किया गया था, स्टार टोपोलॉजी में hub most commonly hub use किया जाता है। और दोस्तों रिंग टोपोलॉजी में आपका रिपीटर यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात करें question number 48, OSI reference model stands for. आपको बताना है कि ओएसआई स्टैंड करता है। दोस्तों आपके ऑप्शन है, option A online system interconnection, option B open system internet, option C open system interconnections या फिर option D online system interconnection. तो दोस्तों यहाँ पे ओएसआई की फुल फॉर्म पूछी गई है। तो दोस्तों ओएसआई की फुल फॉर्म है option C open system interconnection. OSI model के बारे में दोस्तों आप पढ़ लीजिएगा।
और इनकी लेयर्स के बारे में दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंटली। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 49, T C P I P stands for, मैंने पिछले क्वेश्चंस में बताया था T C P I P stand करता है transmission control protocol slash internet protocol. तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन ए यहाँ पे सही उत्तर होगा। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 50, which layer of OSI model is responsible for detection and correction of transmission errors using error correction method? तो दोस्तों कोशिश की जाएगी दोस्तों OSI के जितने भी लेयर्स है उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो मैं इस वीडियो सीरीज में डिस्कस करूं। और दोस्तों यहाँ से यहाँ पे आपसे पूछा गया है OSI मॉडल में कौन सी वो लेयर है जिसमें एरर डिटेक्शन और एरर करेक्शन होता है, और, और ये जो मेथड है वो है एरर करेक्शन मेथड। तो दोस्तों यहाँ पे लेयर का नाम पूछा गया है जहाँ पे detection and correction of transmission error यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल, जिसके लिए जो लेयर है वो रिस्पॉन्सिबल है। और दोस्तों जो मेथड है वो है एरर करेक्शन मेथड। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए, option A transport, option B data link, option C presentation या दोस्तों ऑप्शन डी एप्लीकेशन। तो दोस्तों ध्यान रखें डाटा लिंक जो लेयर होती है वो रिस्पॉन्सिबल होती है डिटेक्शन और correction of transmission error using error correction method. तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।